तो सिम्पैथोमाइमेटिक सिस्टम में है हम लोग और रिसेप्टर्स और उनका क्लिनिकल इम्प्लीकेशंस देखने के बाद हमने इंडिविजुअल ड्रग्स के बारे में भी काफ़ी कुछ पढ़ा है। तो काफ़ी कंसेप्ट अब हमें क्लियर हो गए हैं। तो अभी थोड़ा समराइज़ करें ये सभी चीज़ों को। तो जो सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग्स के इन जनरल यूजेस क्या है, वो हमें क्लियर हो जाएँगे। तो जो वैस्कुलर यूज़ था, वो मोस्टली हाइपोटेंसिव स्टेट्स में दिए जाते हैं drugs drugs like adrenaline dopamine like noradrenaline mephentermine ये सभी जो ड्रग्स हैं, वो जो प्रेशर एजेंट्स जो हमने पढ़े थे, वो सभी हाइपोटेंसिव स्टेट्स वो अराइज होते हैं ड्रग की वजह से या फिर एनेस्थेटिक प्रोसीजर की वजह से अराइज होते हैं, उसमें दिए जाते हैं। यूजुअली जब भी हाइपोटेंशन होता है तो प्राइमरी हम लोग प्रीफर करते हैं गिविंग द अगर पेशेंट स्टेबल है और उसे थोड़ा डिजी फील हो रहा है तो ओ हम लोग दे सकते हैं। अगर ज़्यादा ब्लड प्रेशर फॉल किया है तो फिर पेशेंट्स को हम लोग आईवी फ्लूइड्स भी पे भी रख सकते हैं, जिससे क्या होगा कि बेसिकली कार्डियक आउटपुट इंक्रीज हो जाएगा और वो हेल्प करेगा ब्लड प्रेशर नॉर्मलाइज करने से। सो जनरली ये बेटर चीज़ है rather than directly jumping into the pressure drugs क्योंकि जो प्रेशर ड्रग्स हैं, वो अपनी सिंपैथेटिक ड्राइव स्टिमुलेट करेगी और उससे कुछ नेगेटिव साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं स्पेशली कार्डियोवैस्कुलर स्टेट में। तो अगर पेशेंट्स का स्टेटस हमें पता नहीं है और हमें थोड़ा सेफ़ जाना है तो इसीलिए प्राइमरी जो हाइपोटेंसिव स्टेट में हम लोग ये थेरेपी इंप्लाई करेंगे। फिर हमें पता है कि ये जो ड्रग्स हैं वो लोकल एनेस्थेटिक्स के साथ दी जाती है। अगेन मैं रिवाइज कर रहा हूँ, उसके तीन एडवांटेज है। एक तो ब्लडलेस फ़ील्ड हमको मिलता है कि जिसमें हम लोग माइनर प्रोसीजर कर सकते हैं। दूसरा चीज़ ये है कि increase the duration of action of local anaesthetics का ड्यूरेशन बढ़ाएगा क्योंकि धीरे धीरे अब्जॉर्प्शन होगा और decrease the systemic side effect systemic side effects local anaesthetics का कम होगा। ब्लीडिंग कंट्रोल करने के लिए भी यूज़ होता है, जैसे एपिस्टेक्सिस हो गया नाक में से ब्लीडिंग हो जाता है कई बार तो उस सिचुएशंस में जब कंट्रोल नहीं आता है प्रेशर से भी तो हम लोग कॉटन को ऐसे एड्रेनालिन डाइल्यूट किया हुआ होता है नॉर्मल सलाइन में, उस, उसमें कॉटन डिप करके कॉटन को वहाँ रख सकते हैं, लेकिन वहाँ पे उसको आपको काफ़ी सारा डाइल्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है, कि एटलीस्ट उतना ना हो कि जो सिस्टमिक सर्कुलेशन में चले जाए और फिर कार्डियोवैस्कुलर साइड इफेक्ट्स क्रिएट करे। तो इसीलिए डाइल्यूट करके उसमें सोक करके भी एक दिया जाता है। यूजुअली पैकिंग से ही हो जाता है। ईएनटी में आप पढ़ेंगे कि सिंपल कॉटन पैक करके नेजल म्यूकोसा के अंदर आप एपिस्टेक्सिस में ब्लीडिंग स्टॉप करना अचीव कर सकते हैं। फिर भी ना हो तो ये एक मेथड है, वो यूज़ कर सकते हैं। गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ब्लीडिंग भी कई बार होता है, स्टमक ब्लीडिंग भी होता है, तो उसमें भी ये एड्रेनालिन को डाइल्यूट करके वॉश दिया जाता है, स्टमक वॉश। सो जिससे क्या है कि वहाँ की ब्लड वेसल्स थोड़ी कंस्ट्रिक्ट हो और ब्लीडिंग रोका जा सके। तो ऐसे लोकल ब्लीडिंग कंट्रोल के लिए भी यूज़ होता है। ये ड्रग्स जो सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग्स हैं, हमें पता है कि एज ए नेजल डिकंजेशंस भी यूज़ होती है, क्योंकि वो नेजल म्यूकोजा में वाजो कंस्ट्रिक्शंस करती हैं। लेकिन जैसे हमने बात की थी कि बहुत लंबे समय तक नहीं देना है, अगर हम लोग बहुत लंबे समय पे देंगे तो साइड इफ़ेक्ट्स होंगी, जैसे एट्रोपिक राइनाइटिस, ठीक है। सो उसमें क्या होगा कि जो नेज़ल म्यूकोसा है उसका एट्रोपी हो जाएगा और एनोस्मिया हो जाएगा, फिर डिफ़िकल्टी हो जाएगी ज़्यादा। तो इसलिए ज़्यादा लंबे समय तक ये ड्रग नहीं यूज़ कर सकते। कार्डियोवास्कुलर यूजेस ये सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग्स के देखें तो काफ़ी है, स्पेशली जब हार्ट का पंपिंग कैपेसिटी कम हो गया होता है, एक्यूट कंजेस्टिव हार्ट फेलियर होता है जिसमें आपको हार्ट को पंपिंग बढ़ाना ही पड़ता है, कार्डियक अरेस्ट हो गया होता है जहाँ की हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी बहुत कम हो गई हो या नील हो गई हो, तो उस टाइम पे आपको इमरजेंसी सिचुएशंस में देना पड़ता है ये सब drugs. Adrenaline you know directly heart में भी इंजेक्ट किया जाता है। तो ये ड्रग काफ़ी लाइफ सेविंग ड्रग्स भी है और एज अ लास्ट रिसोर्ट भी यूज़ की जाती है। तो ड्रॉनिंग, इलेक्ट्रोक्यूशन जैसी सिचुएशन हो गई जहाँ पे कार्डियक अरेस्ट हो गया, उसका रिदम टोटल सडनली बंद हो जाता है, तो उस सिचुएशंस में हार्ट को रिवाइव करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। हार्ट ब्लॉक जैसी सिचुएशन हो गई, उसमें भी बीटा वन रिसेप्टर्स का स्टिमुलेशन अगर हम करते हैं तो that would help. And again acute phase of congestive heart failure जहाँ पे आपको टेम्परेरीली हार्ट का पंपिंग बढ़ाना है, सो उस सिचुएशन में भी आप ये ड्रग्स यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको बहुत केयरफुली कार्डियोवास्कुलर स्टेटस मॉनिटरिंग करके आईसीयू के अंदर ये ड्रग्स देना पड़ेगा। दूसरे जो ड्रग्स हैं वो कुछ सेंट्रल यूज़ हैं, सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग्स के सेंट्रल यूजेस हैं, और उसमें जो most of the drugs use use होती है उसका नाम है एम्फेटामाइन, जो हमने ऑलरेडी देखा है। जो एम्फेटामाइन है वो इनडायरेक्टली और mix acting drugs kind of हम लोग कह सकते हैं कि जो इनडायरेक्टली नॉरएपिनेफ्रिन का रिलीज करवा के काम करती है, तो काफ़ी सारे सेंट्रल इफेक्ट्स उससे होते हैं, लेकिन यूज़ बहुत लिमिटेड है। फिर भी देखते हैं क्या है। तो एक एडीएचडी करके पैथोलॉजी होती है जिसे बोलते हैं अटेंशन डेफिसिट हाइपरकाइनेटिक डिसऑर्डर, जिसमें क्या होता है कि बच्चा बहुत हाइपर काइनेटिक होता है और मेन रीज़न, मेन कंप्लेन ये होती है कि कॉन्सेंट्रेटिंग एबिलिटी बहुत कम होती है। तो उस सिचुएशंस में कॉन्ट्राडिक्टरी हम लोग देते हैं ऐसी ड्रग को सिंपैथोमाइमेटिक ड्राइव्स को स्टिमुलेट करती है। So amphetamine actually sympathomimetic drive stimulate करती है, फिर भी काफ़ी बेनिफिशियल रिजल्ट्स मिले हैं इससे एडीएचडी वाले चाइल्ड में। तो एडीएचडी में काफ़ी सारे ड्रग्स यूज़ होती है, उसमें से एक ड्रग एम्फेटामाइन भी यूज़ होती है। दूसरा है नार्कोलेप्सी। नार्कोलेप्सी मीन्स की डे टाइम स्लीपीनेस, जो भी you know रात को बहुत काम करते होते हैं, जिनका शिफ्ट वर्क होता है, ऐसे सिचुएशंस में कई बार उनको डे टाइम के ऊपर भी काम करना पड़ता है, तो उस सिचुएशंस में उनको डे टाइम स्लीपीनेस रहता है, उसे नार्कोलेप्सी कहते हैं। सो उस सिचुएशंस में अवॉइड करने के लिए एम्फेटामाइन जैसी ड्रग्स यूज़ की जाए, या फिर मोडाफेनिल, जिसका जो साइकोस्टिमुलेंट ड्रग्स हैं, मोडाफिनिल आप देखेंगे तो ऐसी ड्रग्स भी यूज़ होता है ऐसे नार्कोलेप्सी में।
एपिलेप्सी और पार्किंसोनिज्म प्राइमरी रिजॉर्ट के तौर पे तो नहीं यूज़ होता है, लेकिन कई बार ऐसा कहते हैं कि एपिलेप्सी में जो यूज़ होने वाली ड्रग्स है उससे क्या होता है कि काफ़ी सारा सीडेशन हो जाता है, तो उसको काउंटरैक्ट करने के लिए हमें सिंपैथेटिक ड्राइव को स्टिमुलेट करे ऐसी ड्रग्स देनी पड़ती है। तो एम्फेटामाइन अगेन एक यहाँ पे यूज़ होता है। पार्किंसोनिज्म में भी कुछ अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं एम्फेटामाइन का, इम्प्रूवमेंट इन मोबिलिटी होता है ऐसा है, लेकिन बहुत प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स नहीं है। ओबेसिटी के लिए हमें पता है कि ये जो sympathomimetics ड्रग्स का ऑलरेडी यूज़ होता था, सिबुट्रामिन जो से हमने देखा था एनोरेक्टिक एजेंट के तौर पे कि भूख कम लगे उसके लिए as an anorectic drug use करते थे, लेकिन काफ़ी सारी ड्रग्स इसीलिए एज एन एनोरेक्टिक और ओबेसिटी के ट्रीटमेंट में यूज़ होती थी, लेकिन अच्छे रिजल्ट्स नहीं थे, साइड इफ़ेक्ट्स थे, इसलिए फिर बैन हो गए। अभी ओबेसिटी के ट्रीटमेंट के लिए काफ़ी सारी ड्रग अंडर क्लिनिकल ट्रायल्स है और जो डाइजेशन पे काफ़ी कुछ पेनक्रियाटिक एंजाइम जो लिपिड का मेटाबॉलिज्म करते हैं जीआई ट्रैक में, उसके एंजाइम को इनहिबिट करने वाली ड्रग्स जो है वो अंडर ट्रायल्स हैं। तो अगर वो यूज़ होता है तो क्या है कि डायरेक्टली जो लिपिड और वो सब का जो अब्जॉर्प्शन है वहाँ पे वो अफेक्ट करती है और ओबेसिटी की ट्रीटमेंट में एटलीस्ट प्रिवेंशन करती है। और जो यूज़ होता है sympathomimetics का वो है अस्थमा और सीओपीडी वाले कंडीशंस में, और काफ़ी लॉजिकल है, इसके बारे में हमने डिटेल में देखा है कि बीटा टू रिसेप्टर का स्टिमुलेशन हेल्प करता है, स्मूथ मसल्स को रिलैक्सेशन करता है, तो अस्थमा वाले पेशेंट्स में काफ़ी हेल्पफुल है। और साथ साथ हमें पता है कि हाइपरकेलेमिया वाली सिचुएशंस जो भी होती है, तो हाइपरकेलेमिया वाली सिचुएशंस में भी ये sympathomimetics ड्रग्स जो है, बीटा टू स्टिमुलेटरी ड्रग्स हैं, वो हेल्पफुल है। इसी के साथ हमने देखा था कि ये ड्रग्स यूट्राइन स्मूथ मसल्स का भी रिलैक्सेशंस करती है, सो अगर प्री टर्म लेबर को डिले करना है तो उसमें भी वो हेल्प कर सकती है। एलर्जिक सिचुएशंस में एड्रेनालिन तो लाइफ सेविंग ड्रग्स हैं। कई बार आपको एग्जाम में पूछते हैं कि why adrenaline is used in anaphylactic shock, उसका रैशनल बताइए। तो जैसे हमें पता है कि जब भी एनाफाइलैक्सिस होता है तब बेसिकली क्या होता है कि पेशेंट का जो ब्लड प्रेशर है वो फॉल होने लगता है, पेशेंट का जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है उसमें डिफिकल्टी होती है, क्योंकि क्या होता है कि जो लैरिंग्स है उसका ईडीमा हो जाता है, लैरिंजल ईडीमा हो जाता है, तो ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो जाती है। और फिर facial puffiness, puffiness of eyes, swelling of face, swelling of oral mucosa, ये सब चीज़ें एडिशनली होती है। तो अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट ना दी जाए, क्विक ट्रीटमेंट ना दी जाए और उसको हम लोग डिले करते जाए तो ये लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है, पेशेंट में डाई एज वेल। तो you know आपको ऐसी ड्रग्स देनी है कि जो सिम्टम को काउंटरैक्ट करे। सो, इसी केस में एड्रेनालिन दी जाती है। सो एड्रेनालिन क्या होता है कि because adrenaline acts on beta two receptors, so जो ब्रोंकस के मसल्स हैं उसको डायलेट करती है, सो उससे ब्रीदिंग डिफिकल्टी है वो कम हो जाती है। और दूसरी चीज़ जो एड्रेनालिन है बीटा वन रिसेप्टर्स पे काम करती है, Even on high doses alpha one receptors पे काम करती है। तो उससे क्या होता है कि जो भी ब्लड प्रेशर फॉल हुआ है उसको काउंटरैक्ट करने में हमें आसानी होती है। तो उसी लिए जो एड्रेनालिन है वो लाइफ सेविंग ड्रग है। इसके साथ एंटी हिस्टामिनिक ड्रग का भी यूज़ किया जाता है क्योंकि ऑब्वियसली एलर्जी में हिस्टामिन एक इंपॉर्टेंट मीडिएटर होता है जिससे इडीमा और ये अर्टिकेरिया और ये सब चीज़ें होती है। तो एंटी हिस्टामिनिक ड्रग और बहुत सीवियर है तो एनाफाइलैक्सिस में हम लोग एड्रेनालिन भी यूज़ करते हैं। एज अ मिड्रियाटिक भी यूज़ होती है, जैसे हमने फिनाइल एफ्रिन देखा था कि वो अल्फ़ा वन रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करती है फिनाइल एफ्रिन, और उससे क्या होता है कि जो रेडियल स्मूथ मसल्स हैं वो कंस्ट्रिक्ट होते हैं और इससे प्यूपिलरी डायलेटेशंस होता है। तो फंडोस्कोपिक एग्जामिनेशंस के लिए आपको मेनली ये यूज़ होता है मिड्रियाटिक ड्रग, जहाँ पे आपको साइक्लोप्लीजिया की ज़रूरत नहीं है। दूसरी एक इंपॉर्टेंट आई में एक्शन है जहाँ पे अल्फ़ा वन रिसेप्टर है वो है वो है जो सिलियरी बॉडी है, वहाँ पे जो ब्लड वेसल्स प्रेजेंस है उसके ऊपर अल्फ़ा वन रिसेप्टर्स होते हैं। और ये अल्फ़ा वन रिसेप्टर का स्टिमुलेशन करने से क्या होता है, वो जो ब्लड वेसल है वो कंस्ट्रिक्ट होने लगती है। कंस्ट्रिक्ट होगा तो क्या होगा कि एक्वस ह्यूमर का जो प्रोडक्शन है वो कम होगा, कि जो एक्वस ह्यूमर है सिलियरी बॉडी में से वहाँ की ब्लड वेसल्स में से प्रोड्यूस होता है तो उसका प्रोडक्शन कम होगा, और उसका प्रोडक्शन कम होगा तो that would be more beneficial in glaucoma. So glaucoma में ऐसी ड्रग्स दी जाती है जो वाजो कंस्ट्रिक्टिव है, और इसीलिए ये जो एपिनेफ्रिन ग्रुप ऑफ ड्रग्स हैं, एक डीपीवेफ्रिन करके आता है, सो वो दिया जाता है, टॉपिकल एप्लीकेशन के तौर पे दिया जाता है, तो वहाँ की ब्लड वेसल्स को कंस्ट्रिक्ट करके एक्वस ह्यूमर का जो प्रोडक्शन है वो कम करता है। तो इस तरह से ये ग्लोकोमा में भी ये ड्रग्स बेनिफिशियल है। नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस इन चिल्ड्रन, कई वैसे हमें पता है कि जो सिंपैथेटिक ड्राइव को स्टिमुलेट करती है ड्रग्स, वो जो ब्लैडर के जो ट्राइगॉन होता है वहाँ पे ये जो स्फिंक्टर होता है स्फिंक्टर को कंस्ट्रिक्ट करती है because of alpha one receptors, और जो स्मूथ मसल्स हैं because of beta two receptors वो रिलैक्स होते हैं, तो जिससे क्या होता है कि यूरिन वहाँ पे रिटेन रहता है। सो, ऐसी कुछ कंडीशंस हैं जहाँ पे यूरिन रिटेंशन में डिफ़िकल्टी है, जैसे बच्चों में एन्यूरेसिस हो जा रहा है या फिर यूरिनरी टोन पे कंट्रोल नहीं है, यूरिनरी इनकंटिनेंस है, तो ऐसी सिचुएशंस में इस टाइप की ड्रग्स को अगर हम यूज़ करें तो बेनिफिशियल है। ऑल्दो एन्यूरेसिस के लिए हमारे पास डेस्मोप्रेसिन जैसी कुछ ड्रग भी है जो नेज़ल स्प्रे के तौर पे दी जाती है चिल्ड्रन में, उनको हम ज़्यादा यूज़ करते हैं इससे। और लास्ट हम कह सकते हैं इंसुलिन इंड्यूस्ड हाइपोग्लाइसेमिया। इंसुलिन या कोई भी ड्रग्स दी है आपने जिससे बॉडी में ग्लूकोज का लेवल कम हो गया है, तो उस सिचुएशन में ऑल्दो मेन ट्रीटमेंट ये है कि आप किसी भी तरह बॉडी में ग्लूकोज डायरेक्टली इंजेक्ट करें, ग्लूकोज दे बाहर से, क्योंकि क्या होता है कि ब्रेन और कुछ ऑर्गन्स डिपेंड होते हैं फ्रेश ग्लूकोज के ऊपर, उनको जो स्टोर्ड ग्लाइकोजन है उसमें से ग्लूकोज जो प्रोड्यूस होता है वो ज़्यादा यूटिलाइज नहीं कर सकता है, तो फ्रेश ग्लूकोज के ऊपर वो डिपेंडेंट रहता है। सो बेटर फर्स्ट ट्रीटमेंट है कि ग्लूकोज दे। लेकिन कई बार अगर आप sympathomimetics ड्रग जो देते हैं तो वो क्या करता है, कैलोरीजेनेसिस शरीर में करता है, ग्लाइकोजन तोड़ता है, लिपिड तोड़ता है, कैलोरीजेनेसिस करता है, तो उससे भी इसको थोड़ा काउंटरेक्ट करने में हेल्प मिलता है। तो कह सकते हैं कि इसमें यूज़ होता है, लेकिन प्राइमरी आपको इंजेक्ट करना पड़ता है ग्लूकोज। तो ये था in nutshell uses of sympathomimetic drugs. Thank you.